धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। आज एक ऐसी शख्सियत से आपको रूबरू कराने जा रहा हूं जिनका नाम भक्त बनर्जी के नाम से पूरे सोशल मीडिया पर, या यूं कहें पूरे digital media पर, या उससे भी बड़े स्तर पर ले जाकर अगर कहें कि पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया में आज मशहूर हो चुका है। वो जो कैरेक्टर करते हुए खबरों को आपके सामने रखते हैं, ऐसी नज़ीर आपको कहीं मिल नहीं पाएगी। हालांकि उनकी कुछ और चीजें भी मुझे पसंद है, जैसे वो एक बंदे का नाम विकास लेकर पुकारते हैं जो उनके पास है, अरे विकास इधर आ, वो वाला स्टाइल है उनका, यानी कि विकास को भी उन्होंने किस तरीके से आपके सामने प्रैक्टिकल करके दिखाया है। विकास तो पैदा हुआ नहीं है वैसे छह साल के इतिहास में। इसके अलावा एक डायलॉग उनका और है, घायल रोहतगी। वो अपने साथी को ऐसे ही दुपट्टा सा उड़ा के बगल में बैठा लेते हैं और घायल रोहतगी के नाम से वो प्रोग्राम करते हैं। एक डीएनए जो सुधीर चौधरी वाला आता है उस पर भी वो एक प्रोग्राम करते हैं एडीएन पर। तो वही भक्त बनर्जी यानी कि आकाश बनर्जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस स्काइप के जरिए, उनसे कुछ चीजों पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया सर हमें वक्त देने के लिए।
बहुत बहुत आपका शुक्रिया यार, मैं इतनी हौसला अफजाई कर दी आपने, तो मैंने काफी कुछ आपने देख के रखा है। तो संक्षिप्त में आपने बता दिया हम क्या खुराफाती काम करते रहते हैं, बस बदमाशी करते रहते हैं, थोड़ा न्यूज के साथ खेलते रहते हैं, लोगों को थोड़ा एजुकेट और एंटरटेन करें, क्योंकि आज जो माहौल है कभी-कभी उसमें हंस के ही गुजारा करने का ऑप्शन रह गया है। आप कितना गुस्सा और कितना क्रोध हम कर लेंगे <laughs> जो हो रहा है, हंस ही लेते हैं उस पर।
आप एक शख्स इतने सारी चीजें करके दिखाते हैं, जैसे मैं कुछ चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। सुधीर चौधरी को देखते हैं वो काला कोट पहन के ऐसे खड़ा रहता है, हाथ भी नहीं हिलाता है। अमीश देवगन को देखते हैं तो वो खड़ा होकर ऐसे यूं यूं हाथों को फेंकता है। अर्नब गोस्वामी को देखते हैं तो वो सीट पे बैठ के कूद कूद के बात करता है। आप सिंगल पर्सन है जो इतनी सारी चीजें अकेले क्रिएट करके दिखाते हैं।
तो जो पॉलिटिकल सैटायर होता है ना, जो व्यंग होता है, कटाक्ष होता है, आ, मेरे ख्याल से हमारी जो कल्चर में है, आप अगर ये शेर व शायरी की बात कर लें, आप ये जो बैठकें होती हैं रात रात भर चलती हैं, आई थिंक हमारे यहाँ इसकी एक कल्चर है, लेकिन इस कल्चर को कहीं ना कहीं मेन स्ट्रीम मीडिया ने दबा दिया है। क्योंकि अगर आप कार्टून की परिभाषा देखें या रीजनल लैंग्वेज में सटायर देखें तो आपको भरपूर मिल जाएगा।
जी।
हम राजा रंक के बीच में जो प्रश्न सवाल जवाब होते हैं, कटाक्ष होते हैं, क्यों यूपी यूपीए में याद नहीं है जब 2014 में महंगाई डायन मार दे, तो बहुत सारी चीजें ऐसे हमारे कल्चर में हैं और सवाल पूछना हमारे एक जहन में है, कहीं ना कहीं ये दबाया गया है, क्योंकि I think कोई भी पॉलिटिकल लीडर जो होता है वो पावर अज्यूम करने के बाद और एब्सोल्यूट पावर अज्यूम करने के बाद, इंदिरा गांधी के साथ भी यही प्रॉब्लम था कि फिर उनको हँसी मजाक अच्छा नहीं लगता था।
जी।
मेरे ख्याल से चाहे वो एक न्यूज एडिटर हो, चाहे वो एक पॉलिटिकल लीडर हो, उसको क्रिटिसिज्म सहने की आदत होनी चाहिए। और आपके ऊपर कोई लालछन नहीं लगा रहा है, आप जो कर रहे हो आप ही को दिखा रहे हैं ना। हमने तो ये नहीं कहा कि आपके पास इतना पैसा है या आपने इसको मारा है, कुछ नहीं। हम तो कह रहे हैं कि ये ऐसे आप, आप ही ऐसे बात करते हो, तो अगर हम ऐसे बात कर ले तो क्या प्रॉब्लम है। तो उसको देखकर कुछ लोग बहुत गुस्से में आ जाते हैं, लेकिन I think हमारे कल्चर में है सवाल पूछना और उसी कल्चर को थोड़ा रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं।
आप कल्चर को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर आपने अभी हाथरस वाली घटना पर नजर डाली होगी तो ये बयान आया है कोर्ट में डीएम का कि साहब अगर हम डेड बॉडी ना जलाते बवाल हो जाता। हालाँकि पर्दे के पीछे से ये भी कहा जा रहा है कि डेड बॉडी इसलिए जलवा दी गई, अगर ना जलवाते तो वो लोग कहते कि आदित्यनाथ योगी को यहाँ पे बुलाइए। तो बताइए, अगर अपने मुख्यमंत्री को बुलाने की लोग मांग करें तो क्या इसमें कुछ गलत हो सकता है?
तो मैं आजकल ये कहता हूँ कि हमारा जो प्रोफेशन है बड़ा रिस्क में है, सटायर का प्रोफेशन, क्योंकि सटायर तो अपने आप ही लिखी जाती है, हेडलाइन तो अपने आप ही सटायर बन जाती है। अगर आप इस चीज को भी और देखिए गौर करने के बाद ये बात है ना कि सरकार बहुत कोशिश कर रही है कि नहीं गैंग रेप नहीं हुआ था, आरोपी जानता था, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये जो आउटरीच हुआ है ये गैंग रेप पर आउटरीच नहीं हुआ, ये बात हम साफ कर लेते पहले ही। उससे तो हम ऐसे में इतना यूज टू हो चुके हैं, हम नम्ब हो चुके हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये तो बर्बरता जो बाद में हुई, मृत्यु के बाद जो बर्बरता हुई, उस पर, उसको लेकर हम बहुत ही दुखी हैं। तो कहीं ना कहीं हमें यह समझना चाहिए कि आ, सरकार अपने आप को बचाने के लिए किसी भी हद तक अभी जाएगी। आपको और हमको एक तरीके से लोगों को समझाना पड़ेगा कि किस तरीके से उनको बहकाया जा रहा है। लोग ये भी मानने को तैयार हो जाएँगे, हाँ भाई लॉ एंड ऑर्डर के लिए किया था, क्योंकि आजकल तो कोई भी जस्टिफिकेशन चल जाता है, जस्टिफिकेशन की तो कोई लॉजिक ही नहीं है आजकल ना। अब बांग्लादेश हमसे आगे चले गया तो हम बोलेंगे नेहरू की गलती है। अब बताइए क्यों बांग्लादेश हमसे आगे चले गया, नेहरू की गलती है। अगर भक्त बनर्जी आएगा तो भक्त बनर्जी ये बोलेगा देखिए बांग्लादेश को आजादी किसने दिलाई, इंदिरा गांधी ने। इंदिरा गांधी को पैदा किसने किया और उसकी वजह कौन है, नेहरू है। हो गई नेहरू की गलती। अब इसको लोग मान भी लेंगे, क्या भरोसा।
हम्म, बिल्कुल सही आपने कहा कि वो इसी तरीके से एग्जाम्पल सेट करते हैं। अच्छा, आपके कुछ कैरेक्टर्स को लेके बात करना चाहता हूँ, जिसमें से सबसे पहले मैं चाहूँगा आप विकास के बारे में बताएँ, उनका असल नाम क्या है विकास का?
<laughs> सो, विकास का असल नाम है सार्थक। आयरॉनिकली उनका जो सरनेम है वो गोस्वामी है, तो मैं कहता हूँ if life makes you a Goswami then be a Sarthak and not an Arnab. तो विकास का जो कैरेक्टर है बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है।
जी।
विकास एक उस आदमी की प्रतिबिंब है जो आशा कर रहा था कि बहुत सारी चीजें बदल जाएँगी।
देश विकास के रास्ते पे चले जाएगा। और क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, और अगर आप 2014 का अगर आप मैनिफेस्टो भी उठा के देखिए तो 80 बार विकास का नाम लिया गया था मैनिफेस्टो में, मंदिर की बात एक बार हुई थी। मैंने गिनती की है, मैंने एक्चुअली वर्ड सर्च लगा के गिनती की थी, मंदिर की बात एक बार हुई थी, विकास की बात 80 बार हुई थी। तो बहुत लोगों ने आशा रखी थी कि 2014 में विकास आएगा, ये कांग्रेस के ये स्कैंडल के बाद और पॉलिसी पॉलिसी पैरालिसिस के बाद विकास आएगा। तो ये उस आदमी की प्रतिबिंब है जो एक्सपेक्ट कर रहा था और वो आज बेचारा दर दर की ठोकरें खा रहा है, जीवन की मार खा रहा है, पॉलिटिशियन की मार खा रहा है।
ठीक है, तो विकास से आगे बढ़ते हैं, तो आपको ये भक्त बनर्जी वाला आइडिया कैसे आया?
ये भक्त बनर्जी वाला आइडिया बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि एक ही आदमी, क्योंकि मैं कभी-कभी लोगों से भक्त बनर्जी बन के बात करता हूं तो वो मेरे ऊपर ये भी आरोप लगाते कि बेटा तू छुपा हुआ है, तू छुपा रुस्तम है, यही तेरा असल, असल रूप है। तो भक्त बनर्जी का क्रिएशन बहुत ही इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि देखिए आप भी जानते हो कि आज के डेट में जब आप ट्वीट लिखते हो, अब ट्वीट में कम कैरेक्टर्स होते हैं, आप उसको मिसरिप्रेजेंट करना, उसको घुमा के आप ही के ऊपर मारना बहुत ही एक कॉमन चीज है।
अच्छा। जी। जी।
तो आदमी को थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ता है कि आपको मिस इंटरप्रेट आदमी कैसे ना कर ले। तो मैं क्या करता था, मैं ट्वीट लिखता था, फिर मैं सोचता था यार इसको ना, इसको किस तरीके से भुनाएंगे गलत तरीके से, तो मैं उस नजरिए से देखने लगा। उसके ऊपर देखिए आप भी और हम भी, हमारे इतने दोस्त हैं, कॉलेज ग्रुप है, एलुमनाई ग्रुप है, फैमिली ग्रुप है, भक्त तो मिल ही जाते हैं। तो उनसे बातचीत करके एक और नजरिया मिलता है। मैं इसलिए कहता हूं कि सुनना सब, सबकी सुनो, क्योंकि नजरिए बहुत सारे मिलते हैं।
जी।
तो मेरा जो स्कूल ग्रुप है उसमें ऐसे ऐसे कट्टर बैठे हुए हैं जो हर चीज का एक एक्सप्लेनेशन है, हर चीज का एक्सक्यूज है।
बिल्कुल सही।
गलती किसी और की हो सकती है, सरकार को छोड़ के किसी और की गलती हो सकती है, अमेरिका की हो सकती है, नेहरू की हो सकती है, चांद की हो सकती है, एलियन की हो सकती है, सरकार की नहीं हो सकती है। तो ये सारी चीजें जब मैंने देखा समझा, तो फिर मैंने उसको बोला कि एक चश्मे वाला कैरेक्टर बनाते हैं जो इस तरीके से, जिसको मोतियाबिंद है एक तरीके से, मैंने क्या बोला, मोतियाबिंद बोला ना, अच्छा मैंने वो थोड़ा सा इधर उधर हो गया होगा एक दो शब्द, जिसको मोतियाबिंद है और उसको हमेशा सब कुछ ठीक लगता है और जो खिलाफ बोलता है सरकार के वो उसका दुश्मन होता है।
हम्म।
वहां से उत्पन्न हुआ भक्त बनर्जी, जो कि आज बेचारे देशभक्त आकाश के ऊपर भी हावी पड़ गया है।
हम्म।
लोग कहते हैं हमें तो भक्त बनर्जी दो, ये सब देशभक्ति तुम अपना साइड में रखो।
तो ड्रेस का जो चुनाव आपने किया, तिलक लगाना, भगवा टी शर्ट पहनना, चश्मा, ये सब सिलेक्शन कैसे हुआ?
ये देखिए, यूपी में आप रहते रहते तो आप भी जानते हो कि भक्त टाइप लोग, अगर आप टीवी पे भी देखो, नेता टाइप लोग, भक्त टाइप लोग किस तरीके से क्या पहनावा होता है और किस तरीके से हम या, या, ए, एक एग्रेसिव एक लुक देते हैं।
हम्म।
मेरा मकसद एक एग्रेसिव लुक नहीं था, मेरा मकसद था ये दिखाने के लिए कि लोग ऐंठ में आके, एरोगेंस में आके, स्टाइल में आके लॉजिक को कहीं भूल चुके हैं। तो भक्त बनर्जी ऐसी ऐसी इलॉजिकल बातें करता है जिससे मैं को होप करता हूं, आशा ये रखता हूं कि कभी ना कभी लोग भी समझे कि ये आदमी क्या बात कर रहा है, और फिर वो अपने आप को देखे और बोले मैं भी ऐसे ही बात करता था, मैं भी ऐसे ही लॉजिक लगा रहा हूँ, क्योंकि आजकल लॉजिक की परिभाषा ही बदल गई है। और आप बताइए कितने लोगों से आप लॉजिक कर लोगे, कितने लोगों से आप लॉजिक लड़ा लोगे?
जी।
तो इससे अच्छा है कि लॉजिक के साथ ही मस्ती कर लो।
नहीं कर सक लेकिन घायल रोहतगी से जब भक्त बनर्जी बात करते हैं, उसका दर्द जब सुनते हैं और उसे कहते हैं कि मेरे पास 2 रुपए हैं, तो ट्वीट कर करके 2-2 रुपए कमाती है, मैं तुझे 2 रुपए दे रहा हूँ, वो आइडिया कहाँ से आया?
तो देखिए सो, सो ये जो आईटी सेल है जिसको कहते हैं, और जो, जो भक्त बनर्जी भी एक प्राउड मेंबर है भाई इस आईटी सेल का, तो भक्त बनर्जी की आमदनी उधर से होती है।
जी।
लेकिन अब ऑफ लेट हम ये भी बोलने लगे कि भक्त बनर्जी पायदान पे ऊपर भी चढ़ने लगा है। नित्यानंद ने वहां भी बुलवाया था, अभी उनको कैलासा बुलाया था, भक्त बनर्जी भी कैलासा भी होके आए हैं, इंटरनेशनल बन रहे हैं भक्त बनर्जी। देखिए तो ये जो दो रुपए वाला जो एसोसिएशन है कि हाँ ट्रोल्स को पैसे मिलते हैं ट्वीट करने के, अभी मैंने रिसेंटली भी कहा था कि ये जो तनिष्क है, तनिष्क को ट्रोल से उतना नहीं डरना चाहिए जितना पार्ले एग्रो को डरना चाहिए, पार्ले जी बिस्किट को डरना चाहिए, क्योंकि कम से कम दो रुपए में पार्ले बिस्किट खरीदा तो जा सकता है, बॉयकॉट तो किया जा सकता है दो रुपए में।
जी, जी। हुँ।
तनिष्क को आप दो रुपए में बॉयकॉट भी नहीं कर सकते हो।
जी।
तो वो कहीं ना कहीं वो दो रुपए दिखाने की ये बात है कि उसकी औकात क्या है, <laughs> उसकी क्षमता कितनी है।
बिल्कुल। ठीक है। तो वो घायल रोहतगी के बाद आपने एक प्रोग्राम किया जिसमें बाकायदा पूरा ड्रेसअप होके टाई वाई लगा के ऐसे बैठ के पीछे से वो बैकग्राउंड इमेजेस वगैरह लगा के एडीएन न्यूज़, वो बड़ा कमाल का रहा।
जी। तो एडीएन न्यूज का मतलब है एनालिसिस ऑफ दंगाई न्यूज, एनालिसिस ऑफ दंगाई न्यूज, जो कि आप रात को नौ बजे बहुत सारे चैनलों पे देख ही सकते हो।
जी। जी। जी।
कोई आ, ठंडे दिमाग से आपको बोलता है कि आप सोच लीजिए, कोई चिल्ला चिल्ला के बोलता है देखिए क्या हो रहा है, और कोई बोलता है दे दो दे दो दे दो दे दो।
जी।
तो अलग अलग तरीके हैं सबके, लेकिन हो तो दंगा ही रहा है।
जी, जी।
कोई प्यार से दंगा समझा रहा है आपको, हेटरेट दे रहा है, पॉइजन दे रहा है, टॉक्सिक दे रहा है, और कोई चिल्ला चिल्ला के आपको बता रहा है। कुछ लोगों को शांति से समझ में आता है, कुछ लोगों को चिल्ला के। देखिए पूरा चॉइस दिया है, मेन्यू है आपके पास। तो एडीएन में हमने क्या किया कि वो जो लैंड जिहाद, कभी कभी अच्छा ठीक है जिहाद तो ठीक है हो ही चुका है, इतने दिनों से लोग पीछे चिल्ला ही रहे हैं, तो ये लैंड जिहाद कहां से आ गया भाई साहब?
जी।
तो हमने कहा भाई अगर लैंड जिहाद है तो फिर न्यूज जिहाद भी होगा कहीं ना कहीं।
हुँ।
तो ये न्यूज जिहाद के बारे में बात करना होगा जो हमारे जहन में घुस के हमारे अंदर जाके पॉइजन क्रिएट कर रहा है, और ये जो नौ बजे ये जो न्यूज जिहाद छेड़े हुए हैं चैनलों के बारे में, उनकी बात करना है।
हुँ। जी।
तो हमने उन्हीं का आइडिया लिया। इसलिए सटायर में क्या होता है, आप जो कटाक्ष मारते हो आप आइडिया वहां से लेते हो, आप सिर्फ घुमा देते हो थोड़ा। तो हमने कोई नया एपिसोड नहीं बनाया, बैकग्राउंड भी वही था, लॉजिक भी वही था, टॉपिक भी वही था, हमने बस लैंड जिहाद को न्यूज जिहाद बना दिया।
हुँ।
फ्लो चार्ट भी वैसा ही था, बस फ्लो चार्ट के कैरेक्टर्स बदल दिए और दिखाया लोगों को कि शांतिपूर्वक कंट्रोवर्शियल, एक नया आइडिया ले आए और एक नया नाम दे दिया। सी स्लोगनियरिंग से लोग बहुत इफेक्ट हो जाते हैं। टुकड़े टुकड़े बोल दिया किसी को, आ, किसी को आ, ये बोल दिया, खान मार्केट गैंग बोल दिया, तो उससे लोग बहुत आकर्षित हो जाते हैं।
जी।
और ये जो न्यूज जिहाद है ये बहुत अच्छे तरीके से लोगों को अपने तरफ आकर्षित कर पाता है, अलग-अलग नाम देके, टॉफी देते हैं और लोग वो नाम सुनते कहते हैं हाँ ठीक होगा, जरूर ठीक होगा।
आपने सटायर की बात की तो मुझे सरल संपत जी याद आ गए। आपने उनके साथ प्रोग्राम किया न्यूज़ लॉन्ड्री पे, बहुत अच्छा प्रोग्राम आप लोगों का रहा, काफी लंबा प्रोग्राम था वो। उसमें उन्होंने एक बात कही, आपने सुनी भी होगी ध्यान से। वो कहते हैं कि अखबार में खबर छपी है कि भारत के प्रधानमंत्री आज भारत आए, तो वो सटायर वहीं से निकल आता है। आप सही कह रहे हैं। अब मैं कुछ चीजों की तरफ और बढ़ना चाहता हूँ।
और सरल जी।
क्या लग रहा है आपको कि जो न्यूज की दुनिया है उसमें सुधार हो पाएगा? सीरियसली कुछ बातें जानना चाहता हूँ।
देखिए, हम लोग आज एक ऐसे महत्वपूर्ण दिन पर बात कर रहे हैं जब कुछ ही घंटे पहले खबर आई कि बार्क अब अगले तीन महीने तक अपना न्यूज न्यूज जॉनर में, सिर्फ न्यूज जॉनर में अपनी रेटिंग्स नहीं देगा। तो देखिए, ये बहुत बहुत समझने की जरूरत है और आप अपने प्लेटफॉर्म से भी लोगों को ये समझाइए कि ये जो बार्क मीटर होता है जिससे ये चैनल चीख चीख के, चीख चीख के, जैसे वो बोलते हैं ना न्यूज चैनल में, मैं चीख चीख के बोलूंगा, तो वो जो चीख चीख के बोलते हैं कि हम नंबर वन है, नंबर वन है, अस्सी, अस्सी चालीस हजार, फोर्टी फाइव थाउजेंड मीटर्स हैं, बीस करोड़ घर हैं, अस्सी करोड़ व्यूअर्स हैं, क्योंकि एक घर पे आप चार मान के चलिए, अस्सी करोड़ की आबादी आपकी टीवी देख रही है, बीस करोड़ टीवी हैं, हाउस होल्ड, टीवी हाउस होल्ड्स हैं, उनमें फोर्टी फोर थाउजेंड मीटर्स लगे हुए हैं जिनको पीपल मीटर कहा जाता है।
जी। जी।
और ये पीपल मीटर न्यूज के लिए नहीं लगाए जाते, ये आपको समझने की जरूरत है। ये पीपल मीटर लगाए जाते हैं एंटरटेनमेंट गेज करने के लिए, स्पोर्ट्स देखने के लिए, क्योंकि उधर ही मेजर जो हजारों करोड़ों का खर्चा होता है एडवर्टाइजर का, इन सब चीजों पे होता है। बार्क की गलती यह है कि इन सब के अंदर इन्होंने न्यूज को भी ठोक ठूस दिया, ठूस लो, इसको भी, इससे भी पैसा कमाएंगे, इससे भी ठूस देते हैं।
हम्म।
तो वो 44,000 से एस्टिमेटेड है, 8,000 हिंदी न्यूज चैनल मेंशन करते हैं। तो हिंदी न्यूज चैनल को स्विंग करना माने पॉसिबल है, लेकिन थोड़ा मुश्किल है। लेकिन 500 से भी कम है। मैंने जब रवीश से बात किया तो रवीश का यह कहना है कि मैं आपको कह सकता हूं, मैं चैलेंज कर रहा हूं बार्क को, आप मुझे बताइए कितने मीटर। सवाल बहुत सिंपल है, बार्क हमें यह बता दे कि कितने मीटर हैं जिससे हिंदी न्यूज चैनल और अंग्रेजी न्यूज चैनल गेज होते हैं। कुछ लोगों का मानना है ये एक दर्जन मीटर भी नहीं है। अब आप सोचिए, दो मीटर में, दो बॉक्स में, दो घरों पे जाके आपने छेड़खानी कर दी या ऑन छोड़ दिया 24 घंटे, हो गया नंबर वन और टू में पूरा गेम चेंज हो गया। ये बात बार्क को भी मालूम थी, ये बात इंडस्ट्री में मालूम है लोगों को, लेकिन वही है ना, हमें भी तो चाहिए ना कुछ एडवर्टाइजिंग देने के लिए, कोई आंकड़ा चाहिए।
तो हम ये कह रहे हैं हम लोगों को कि अगर एडवर्टाइजर बोले कि मैं दूंगा पैसा, कंपनी बोले, राजीव बजाज बोले बजाज इंडस्ट्रीज इन चैनल्स को पैसा देगी, बड़े-बड़े कंपनीज आके बोले कि हम अच्छे चैनल्स को पैसा देंगे, तभी न्यूज बदल सकता है, क्योंकि मामला पैसे का है। और जहां पैसे की बात आएगी ना, तब न्यूज चैनल भी लाइन पे आएंगे, जो कि अब लग रहा है पिछले दो दिनों में मैंने देखा है थोड़ा सा चिल्लाना कम हुआ है।
तो जी। जी, मामला पैसे का है और जब पैसे पे आएगी तो इनको समझ थोड़ी आना शुरू होगी। लेकिन कुछ चीजों पे मैं चाहता हूं आप और रोशनी डालें। सुदर्शन वाला मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है, तबलीगी जमात को लेकर जमीयत उलमा हिंद सुप्रीम कोर्ट में जा चुकी है, उसको एक अलग बेंच सुन रही है। इस तरीके से रिफुल प्रीत जो लड़की है अभिनेत्री, वो हाई कोर्ट जा चुकी है दिल्ली, और अभी तमाम बॉलीवुड के बड़े-बड़े स्टार जो हैं वो दिल्ली हाई कोर्ट आ चुके हैं। क्या लगता है अदालत से समाधान निकलेगा मीडिया में सुधार का, या मीडिया खुद सुधार करेगा?
देखिए, ये तो पहले बात खारिज कर देते, मीडिया खुद सुधार करेगा, ऐसी बात तो करनी ही नहीं चाहिए, ऐसी आशा तो रखनी नहीं चाहिए, तो ये तो सबसे पहले खारिज कर देते हैं, मीडिया अपने आप को सुधारेगा <laughs> ये तो खारिज कर देते हैं।
अच्छा। जी।
दूसरी जो आशा है कि कोर्ट सुधारेगा, अगर सुदर्शन की आप बात करें तो देखिए कितनी बेसिक चीज है, एक पांच साल के बच्चे को भी ये बात समझ में आएगी कि ये यूपीएससी जिहाद क्या चीज है। हमने तो सोचा इस पे सटायर भी क्या बनाए, क्योंकि ये तो खुद ही मजाक है, लेकिन देखिए कितना लंबा केस चले जा रहा है। तो अगर आप मुझसे पूछोगे कि कोर्ट से कोई समझौता आएगा कि नहीं आएगा, मेरे ख्याल से वार्निंग आ सकता है, समझौता नहीं आएगा।
जी।
समझौता जी एक ही चीज से आ सकता है, डिजिटल जो आप और हम करते हैं, या फिर आ, जो सिटीजन है वो थोड़ा सा जगे और वो देखे। आप याद करिए नाइंटीज़ के दशक में कैसी बॉलीवुड की पिक्चरें बनती थी। ऐसा नहीं कि घटिया पिक्चर आज भी नहीं बनती है, लेकिन कहीं ना कहीं एक, एक, एक बैलेंस आया है कि घटिया पिक्चर भी बनती है, मेन स्ट्रीम पिक्चर भी बनती है, और अच्छी मल्टीप्लेक्स मूवीज भी बनती है, स्टोरी लाइन अच्छी भी हुई है कुछ कुछ जगह, कहीं कहीं अभी भी सड़क जैसी पिक्चरें बनती हैं। समाधान ऐसा होगा अगर लोग जगे तो, नॉट कोर्ट नॉट मीडिया, अगर लोग जगे बोले कि ये क्या तमाशा लगा के रखा है, हमें तो प्रॉपर न्यूज देखने दो, क्योंकि अभी तक कहीं ना लोगों को भी ये बोला जा रहा है हम तो नंबर वन है, यही न्यूज है, नहीं है ये न्यूज। अच्छे न्यूज देखने वाले भी लोग हैं, आपका, आपका भी चैनल चल रहा है, मेरा भी चैनल चल रहा है। अगर लोगों को ये बात समझ में आए कि हमारे साथ मजाक किया जा रहा है तो, और उन लोग डिजिटल ज्यादा कंज्यूम, अब सोचिए कल अगर ज्यादा और मेजोरिटी डिजिटल कंज्यूम करना शुरू कर दे, ऐसे में ये हालत खस्ता है इन न्यूज चैनल्स की, पैसे है नहीं है, इंडस्ट्रियलिस्ट और पॉलिटिशियन से पैसा लेके काम चला रहे हैं।
जी। जी।
अगर कल डिजिटल की वैल्यू और बढ़ जाती है तो उनको भी लाइन पे आना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं
क्या आपको लगता जी, क्या आपको लगता है कि आप और हम जिस तरीके से काम कर रहे हैं, लोग उस तरीके से खबरें देखने के आदी हैं, या उनको बैकग्राउंड में खूबसूरत सा अंदाज, तमाम ग्राफिक्स, बैकग्राउंड म्यूजिक, ढन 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 करते हुए और स्मार्ट से रिपोर्टर, एंकर, वो सब देखने की आदत पड़ चुकी है? जैसे आपने फिल्मों का भी जिक्र किया, जैसे किसी फिल्म की लोकेशन अच्छी ना हो, उसमें हीरो हीरोइन अच्छे ना दिखते हों, तो फिल्म चल पाएगी क्या?
सर, भेजा फ्राई आपको अगर एक पिक्चर याद हो, भेजा फ्राई पिक्चर एक ड्राइंग रूम में पूरी पिक्चर शूट हुई थी, सिर्फ डायलॉग के बूते पे वो पिक्चर एक सुपरहिट बनी। हमारा ये जो बैकग्राउंड है सर, दो साल से तो यही चल रहा है, बुक केस है, बहुत ही बोरिंग है टेक्निकली तो। आज के ढिजाओ ढिजाओ पैनल, एलईडी और एंकर ऐसे चल के आता है तो आप कर्टन्स के सामने बैठे हो। मेरा जो अंडरस्टैंडिंग है डिजिटल में कि अगर आपका कंटेंट अच्छा है, इंगेजिंग है, मैं ये नहीं कहूँगा कि आदमी सिर्फ ऐसे आके न्यूज बोल दे तो भी चलेगा, कुछ उनको भी मसाला चाहिए, कुछ उनको भी चटपटा चाहिए, लेकिन हाँ टेक्निकल बैकग्राउंड उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आदमी ये देखता है कि आप न्यूज अच्छा बोल रहे हो या इंफॉर्मेशन अच्छा दे रहे हो, न्यूज नहीं इंफॉर्मेशन ऑल्सो, आप YouTube में देखिए कितने सारे इंफॉर्मेशन चैनल्स हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनके पास भी तो कोई शूशा, गुड लुकिंग एंकर और गुड लुकिंग बैकड्रॉप नहीं है, लेकिन सॉलिड कंटेंट दे रहे हैं। कभी-कभी मिसलीडिंग कंटेंट है, वो हमेशा रहेगा, वो दूसरी बात है, लेकिन सॉलिड कंटेंट दे रहे हैं। तो कंटेंट को जब लोग और पहचानेंगे और ये मेन स्ट्रीम बन जाएगा, देखिए डिजिटल मेन स्ट्रीम बनेगा, बात आज है या कल की है, फिर देखा जाएगा।
जब डिजिटल मेन स्ट्रीम बढ़ेगा तब देखा जाएगा। अभी हाल फिलहाल में आपने एक प्रोग्राम किया रिया चक्रवर्ती के रिहा होने पर, उनके जमानत मिलने पर, बहुत ही शानदार था। आप पीछे से बात कर रहे हैं, सामने आपने सिद्धार्थ को बैठा रखा है जिनका नाम सार्थक को, सॉरी, तो वो आइडिया भी गजब का था आपका और कुछ नयापन डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आपने खबर के रूप में इंफॉर्मेशन भी दी और खबर भी दी, ज्यादा अच्छा लगा वो।
तो कोशिश यही रहती है। एक्चुअली तो मैं बोलूँगा कि मेरी गलती है कि हमें और भी ऐसा करना चाहिए। देखिए मैं भी न्यूज़ बैकग्राउंड से आता हूँ तो कभी-कभी मैं भी बात सीधे तरीके से कर देता हूँ, लेकिन जब बात आप एक्टिंग के थ्रू, स्किट के थ्रू बताते हो तो मेरे ख्याल से लोगों के जहन में भी अच्छा जाता है और वो पसंद भी करते हैं। तो ये वाला जो अभी सार्थक के साथ किया रिया और you know release भी हो गई, उसके एसएसआर फैंस आज भी, एसएसआरियंस आज भी लड़े जा रहे हैं। और ये मैंने रियलाइज किया जब ये स्टोरी कर रहे थे कि जेन्युइन फैंस हैं, वो गाली गलौज करने के लिए नहीं आए, उनको उनको एक्चुअली लगता है मर्डर हुआ है और वो जस्टिस के लिए लड़ रहे हैं, उनको मैनिपुलेट किया जा रहा है। एक दिन कोई थियरी आ जाती है, दूसरे दिन कोई थियरी आ जाती है, हर दिन कुछ ना कुछ परोसा जा रहा है उनको, बहुत ही फैसिनेटिंग थियरी बनती रहती है और उनको मैनिपुलेट किया जा रहा है। चार महीने से सीबीआई को भी कुछ नहीं मिला अभी तक, सीबीआई क्लोजर रिपोर्ट फाइल करने पे आ गई है, अब तो ये खबरें आ रही हैं बॉम्बे टाइम्स में, अभी आज ही खबर थी कि क्लोजर रिपोर्ट आने वाला है, लेकिन अभी भी वहाँ full full on brain washing चल रही है, मर्डर हुआ है, इसने किया है, बॉलीवुड इन्वॉल्व है।
Three zero two, three zero two, three zero two, three zero two चल रहा है।
three zero two, three zero two
खैर चलिए, तो आप अगर आपको मौका मिले, आप इस प्लेटफॉर्म पे जिस पे काम कर रहे हैं, बड़े स्तर पे काम करना चाहें तो आपकी क्या तमन्ना होगी?
<laughs> यही तो प्रॉब्लम हो जाती है। लोग कहते हैं ये आप मेन स्ट्रीम में आ जाओ, आप न्यूज में। मैंने कहा अगर मैं मेन स्ट्रीम में आ गया तो ये सब कर पाऊँगा जो अभी कर रहा हूँ तो। तो ये एक डायलेमा है। छोटा आदमी है, अपने बूते पे कुछ कर रहे हैं, कुछ मेंबर्स हैं हमारे, हमें सपोर्ट करते हैं तो हम कर रहे हैं। प्रॉब्लम हो जाएगी जब आप बड़े हो जाओगे, सेट आ जाएँगे, टीम आ जाएगी, बहुत सारे लोग आ जाएँगे, खर्चे बढ़ जाएँगे, डिपेंडेंस बढ़ जाएगी। अभी हम सीना चौड़ा करके बोल सकते हैं बॉस हम इंडिपेंडेंट है, क्राउड फंडेड है, नो स्ट्रिंग्स अटैच्ड।
तो मन, देखिए मन किसका नहीं करता है, मन तो करता है कि और लोग देखें, और सब्सक्राइबर्स आए, और नाम हो, देशभक्त को और लोग जाने। लेकिन एक चीज हमने कॉल लिया है कि हम फंडिंग नहीं लेंगे, आ, हम क्राउड फंडेड ही रहेंगे, और जितना ऑर्गेनिकली बढ़े हैं पिछले दो सालों में, ऑर्गेनिकली जितना बढ़ जाएं उतना बढ़ने की कोशिश करेंगे, ज्यादा पैर नहीं फैलाएंगे। बहुत सारे मीडिया हाउसेस को देख चुका हूं पैर फैला के क्या होता है।
बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपने जो आखिरी लाइन कही है वो सबसे मजबूत लाइन है कि मैं बहुत सारे मीडिया हाउसेस को देख चुका हूँ पैर फैला के वो लोग धन्ना सेठों के गुलाम बन गए और काम नहीं कर पाते हैं। आपको एक अच्छी और स्वतंत्र पत्रकारिता अगर देखनी है तो ऐसे लोगों को मजबूत करना ही होगा, क्योंकि आपको खबर चाहिए तो। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए सर आपका।
Thank you so much.
धन्यवाद।